Hello students, welcome to Doubtnut. I am Raju Singh, your science educator. तो बच्चों हमारा रह गया है 1 Month Exam में, ठीक है, और बच्चे हो गए हैं बहुत परेशान कि भाई किस तरीके से रिवीजन करें, किस तरीके से स्ट्रेटजी बनाएं कि एग्जाम में हम अच्छा स्कोर कर सके। तो उसके लिए बच्चों मैं आप लोगों के लिए कुछ टिप्स लेके आया हूं। 5 टिप्स मैं आपको बताऊंगा, इनको फॉलो करना है बच्चों, इससे आपको बहुत हेल्प मिलेगी, ठीक है। तो स्टार्ट करते हैं। सबसे फर्स्ट नंबर पे हमारा आता है पॉजिटिव रहना, बी पॉजिटिव। तो सबसे पहली जो हमारे यहाँ पे स्ट्रेटजी है वो है बी पॉजिटिव। तो बच्चों किसी भी काम को स्टार्ट करने से पहले, चाहे वो पढ़ाई हो, ठीक है, या फिर कोई गेम हो, क्रिकेट गेम हो, कोई भी गेम हो, ठीक है, उसको जब हम स्टार्ट करते हैं तो वहां पर हमें पॉजिटिव रहना बहुत जरूरी है। क्योंकि बच्चों हमारा जो माइंड है ये एक मैग्नेट की तरह है। आप किसी भी चीज को, ठीक है, माइंड में जो सोचोगे बच्चों, माइंड उस चीज को क्या करता है, अट्रैक्ट कर लेता है। तो अगर आप अपने एग्जाम के बारे में पॉजिटिव सोचेंगे तो आपका रिजल्ट भी पॉजिटिव ही रहेगा। तो सबसे पहला जो पॉइंट है बी पॉजिटिव, पॉजिटिव रहना बहुत जरूरी है बच्चों एग्जाम के लिए, ठीक है। तो पहली ये जो स्ट्रेटजी है बच्चों हमेशा आपके लाइफ में काम आएगी। आप किसी भी काम को स्टार्ट करोगे बच्चों उसमें आपको पॉजिटिव रहना बहुत जरूरी है। सेकंड बच्चों, सेकंड स्ट्रेटजी है अपनी प्लान your day, ठीक है। आपको क्या करना है, अपने डे को प्लान करना है, ठीक है। प्लान कैसे करोगे? सबसे पहले आप जब जिस भी टाइम पे उठते हो, अगर आप मॉर्निंग में जल्दी उठते हो या लेट उठते हो, किसी भी टाइम पे अगर आप उठते हो तो बच्चों उठने से पहले जस जैसे ही आप बेड से, ठीक है, बाहर उठोगे, बाहर निकलोगे अपने, ठीक है, बेड से, तो उसमें क्या करना है आपको, सबसे पहले आपको ये चीज सोचनी है कि आपको आज क्या-क्या पढ़ना है। जैसे कि मैं आपको एग्जांपल देता हूं, तो आप अपना इस तरीके से स्ट्रेटजी बना सकते हो, जैसे मैथ, साइंस, इंग्लिश, कोई भी आपका सब्जेक्ट है, तो जैसे कि मान लो केमिस्ट्री सब्जेक्ट है आपका, तो आपको ये पहले आपको प्लान करना है कि आज आपको क्या करना है, केमिस्ट्री के, ठीक है, केमिस्ट्री के आपको कम से कम एक चैप्टर के 20 क्वेश्चन करने हैं, ठीक है। तो इस तरीके से आप स्ट्रेटजी बनाओगे तो आपके लिए क्या होगा, पूरा दिन कुछ ना कुछ करने के लिए होगा। अदरवाइज बहुत बच्चों का टाइम वेस्ट हो जाता है, उन्हें यही समझ नहीं आता कि स्टार्ट कहां से करें। तो पहले ही अपना जो है टारगेट ले लेना कि मैथ्स का एक सब्जेक्ट, एक चैप्टर खत्म करना है, और फिजिक्स का एक चैप्टर खत्म करना है, केमिस्ट्री का एक चैप्टर खत्म करना है आपको, बायोलॉजी का एक चैप्टर खत्म करना है, अकाउंट्स का खत्म करना है, जो भी आपके सब्जेक्ट है उसके अकॉर्डिंग आपको क्या करना है, सुबह उठते ही प्लान बनाना है, ताकि आपको एक टारगेट मिल जाए कि पूरा दिन मुझे क्या क्या करना है, ठीक है, जिससे आपका बिल्कुल भी टाइम वेस्ट ना हो, ठीक है। तो थर्ड नंबर पे आता है बच्चों अवॉइड डिस्ट्रैक्शन। जी हाँ बच्चों, आपकी लाइफ में सबसे बड़ा डिस्ट्रैक्शन है बच्चों आपका मोबाइल फोन। तो जब भी आप पढ़ाई करोगे, ठीक है, मैं तो कहता हूं बेटा लास्ट 1 मंथ अगर आपका एग्जाम के लिए रह गया तो बच्चों मोबाइल फोन को एकदम बंद करके जो है पेरेंट्स को दे दो। जो भी आपकी इंपॉर्टेंट कॉल और मैसेज है तो आप सबको बोल दो कि भाई मेरे पेरेंट्स के कॉल आ, मेरे पेरेंट्स को कॉल कर लें, ठीक है, या फिर उनके नंबर पे मैसेज कर दें, तो ये सबसे बढ़िया रहेगा। अदरवाइज आपको जब भी पढ़ाई करनी है तो अपने मोबाइल फोन को हमेशा ऑफ करके रखना है और अपने से दूर रखना है। अगर आप उसको ऑफ करके अपने टेबल पे रख लोगे साथ में तो आपके, ठीक है, मन में आता रहेगा चलो यार ऑन कर लेता हूं इसको और कुछ देख लेता हूं। तो इस तरीके से आपको नहीं करना है, फोन को ऑफ करके बहुत दूर रख देना, हो सके तो दूसरे रूम में रख देना अपना, ठीक है। तो तीसरे तरीके से क्या करना है, तीसरा जो पॉइंट है वो है अवॉइड डिस्ट्रैक्शन। और फोर्थ पॉइंट है बच्चों, टेक 15 मिनट ब्रेक। आपको क्या करना है बच्चों, ठीक है, जब भी आप पढ़ाई करते हो तो इस तरीके से पढ़ाई नहीं करनी है कि आप लगातार 2-3 घंटे लगातार पढ़ते जा रहे हो, क्योंकि बच्चों क्या होता है एक टाइम के बाद आपकी कंसंट्रेशन बन नहीं पाती है सब्जेक्ट में। तो आपको क्या करना है, 40-45 मिनट पढ़ना है, फिर 15 मिनट का ब्रेक। मैं आपको ऐसे बोलता हूं कि आप क्या करो, ठीक है, 45 मिनट पढ़ो, 15 मिनट का ब्रेक, 45 मिनट पढ़ा, 15 मिनट का ब्रेक। उस ब्रेक में आप कुछ भी कर सकते हो, आप लोग जो है कुछ खा सकते हो, अपने पेरेंट्स से बात कर सकते हो, ठीक है, या फिर आप कोई सॉन्ग सुन सकते हो, जो आपको अच्छा लगता है वो करें, लेकिन मोबाइल फोन से दूर रहें, ठीक है। मोबाइल फोन को ऑन करके आपको ये सब चैट अगर आप देखने लग जाओगे, ठीक है, तो आ, उससे क्या होगा, और डिस्ट्रैक्शन होगी, जो भी आपके फ्रेंड ने मैसेज कर रखे होंगे उससे आपको क्या होगा, टेंशन होगी, फिर आगे जो आपके 45 मिनट में आगे आपको पढ़ना होगा वो आप ठीक से नहीं पढ़ पाओगे। तो पूरा दिन बेटा 45, आ, 45 मिनट पढ़ाई करनी है, 15 मिनट का ब्रेक, 45 मिनट 15 मिनट का ब्रेक। तो इस तरीके से बच्चों क्या करना है, आपको मोबाइल फोन को एकदम एंड में सोते वक्त एकदम देख लेना कि हाँ भाई क्या ये मैसेज से, ठीक है, सबको रिप्लाई करके बंद करके फोन को फिर सो जाओ, ठीक है, या सुबह उठते ही सबको रिप्लाई कर दो फिर सो जाओ। उसके बाद क्या करना है, 15 मिनट का ब्रेक ले लिया, ठीक है, ये फोर्थ पॉइंट था। और लास्ट पॉइंट है स्मार्ट स्टडी। अब भाई स्मार्ट स्टडी कैसे करें, देखो बेटा स्मार्ट स्टडी करने के लिए बच्चों आप किसी भी एग्जाम की प्रिपरेशन कर रहे हैं, ठीक है, आपका सीबीएसई एग्जाम है या कोई भी अदर बोर्ड का एग्जाम है, या फिर आप आगे जाके कॉम्पिटेटिव एग्जाम की प्रिपरेशन करोगे, तो बच्चों सबसे पहले आप, आपको क्या करना है, स्मार्ट स्टडी के लिए अपने सिलेबस को समझना है। बहुत सारे बच्चे क्या करते हैं, ये गलती करते हैं, ठीक है, सब कुछ पढ़ लेते हैं, ठीक है, और क्वेश्चन का जैसे अपना सबसे पहले ये भी जरूरी है कि आपका जो भी, ठीक है, एग्जाम है आप उसका लेवल समझे कि उस पर किस लेवल के क्वेश्चन आते हैं, ठीक है, उसमें हार्ड क्वेश्चन पूछे जाते हैं, ठीक है, या फिर मीडियम लेवल के पूछे जाते हैं, या फिर इजी पूछे जाते हैं। तो पहले अपने पेपर को समझिए। जैसे मैं सीबीएसई की बात करूं तो बेटा सीबीएसई में जो क्वेश्चंस होते हैं वो हमारे नॉर्मल होते हैं, ना ज्यादा टफ होते हैं ना ज्यादा इजी होते हैं। तो इस वजह से आपको <clears throat> उन क्वेश्चन के ऊपर क्या करना है, फोकस करना है। अब जितने भी बच्चे जो हैं board exams की प्रिपरेशन कर रहे हैं तो उनके लिए मैं सबसे बेस्ट स्ट्रेटेजी ये बताता हूं, आप लास्ट 5 ईयर के जो पेपर्स हैं उनको सोल्व करके जरूर जाइए, ठीक है, और अपने सिलेबस को समझिए। और स्पेशली सीबीएसई वाले स्टूडेंट को बोलूंगा बेटा एनसीईआरटी पे जरूर फोकस करना है। आप अगर एनसीईआरटी को, ठीक है, अगर आप ठीक से नहीं पढ़ते, बाकी रेफरेंस बुक पे ध्यान देते रहोगे अगर आप, तो बच्चों आपको एग्जाम में बहुत प्रॉब्लम हो सकती है, क्योंकि एग्जाम जो होता है बेटा सीबीएसई का वो एनसीईआरटी से ही बनता है। तो एनसीईआरटी के जितने भी क्वेश्चंस हैं, चाहे वो इंटेक्स्ट में है, चाहे वो एग्जाम्पल में है, चाहे वो एक्सरसाइज में है, सभी क्वेश्चन को अच्छे से करना है। उसके बाद आपको रेफरेंस बुक जो आगे आएंगी, ठीक है, जो भी आपके पास प्रदीप है, ठीक है, या दिनेश है, कोई भी बुक है, उससे आप जो है, ठीक है, कर सकते हैं, ठीक है बच्चों। तो ये पांच जो है टिप्स मैंने आपको दिए हैं, अगर आप इनको फॉलो करोगे तो बच्चों आपकी जो प्रिपरेशन है वो काफी अच्छे से हो जाएगी। और I wish आप सभी बच्चे जो हैं वो क्या करें, 90 प्लस स्कोर करें, ठीक है। तो मिलते हैं नेक्स्ट क्लास में, तब तक के लिए bye, thank you and have a nice day.